तो Hello दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे प्यारे से यूट्यूब चैनल maupzone पे। तो आज का वीडियो इस सीरीज़ का lecture no. 6 होने वाला है एंड आज नए 15 क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे एंड देखेंगे जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप लोग पूरे वीडियो में बने रहना एंड पूरे वीडियो को देखना। तो चलिए बिना टाइम पास किए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक नियोजन का प्रारंभ कब हुआ? 5 मई उन्नीस सौ चौवन, 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 28 अगस्त 1979, 30 सितंबर 1960। आपका आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग गेस करो। तो दोस्तों इसका आंसर मैं बता दूं, इसका आंसर आपका हो जाएगा 1 अप्रैल 1951। आर्थिक नियोजन को इंग्लिश में हम लोग फाइनेंशियल प्लान भी बोलते हैं। जो वंचित लोग हो जाते हैं, जिनको फाइनेंशियली वीक होते हैं, तो ये प्लान उन्हीं लोग के लिए बनाया गया था 1 अप्रैल 1951 में। तो इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी 1 अप्रैल 1951। तो सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? 1949, 1955, 1966, 1810। तो दोस्तों इसका सही आंसर मैं बता दूं आपका हो जाएगा 1949। राष्ट्रीयकरण को इंग्लिश में नेशनलाइजेशन भी बोलते हैं हम लोग एंड इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 1949। तो ये इंदिरा गांधी के टाइम में पहले बार किया गया था, जब इंदिरा गांधी का समय चल रहा था उसी टाइम 1949 में राष्ट्रीय आरबीआई को नेशनलाइजेशन किया गया था। तो आप लोग इसको याद रखना 1949। इसका आंसर देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, तो आंसर ए है, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञान प्रकाश समिति का संबंध किससे था? था पूछ रहा है यहाँ पर, आप लोग क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, ठीक है। तो आप लोग अगर जी को पढ़ते होगे तो आप इस क्वेश्चन को जरूर कर दोगे। अगर आपको नहीं आता है तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर। जो ये ज्ञान प्रकाश समिति है वो चीनी घोटाला से संबंधित है। तो दोस्तों आप इसको याद रख लेना, इसका चीनी घोटाला सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। एंड तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। नाइनटीन नंबर, भारत में सर्वाधिक मूल्य के रत्न एवं आभूषणों का निर्यात किस देश से होता है? तो ऑप्शन आपका दिया गया है संयुक्त राज्य America, Australia, Pakistan and England. तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। क्वेश्चन का कहने का मतलब ये हुआ कि भारत में सर्वाधिक मूल्य का रत्न, जो सर्वाधिक मूल्य वाला रत्न होता है, प्रीशियस चीज जो होता है, मूल्यवान चीज, रत्न मतलब आप लोग समझ रहे होगे, एंड आभूषण मतलब भी आप लोग समझ रहे होगे, तो का एक्सपोर्ट एंड निर्यात किस देश से होता है? तो कहने का मतलब एक्सपोर्ट किस देश से होता है, किस देश से इंडिया में ये सब आता है, आ, इंडिया में आता है महंगे महंगे आभूषण और मूल्य रत्न। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चेक कर लेते हैं हम लोग, तो सही आंसर आपका हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किसके द्वारा प्रायोजित है?
Option number A G I C, B L I C, B L I C, C F I C, D bank plan. आपको पता होगा तो आप लोग बताओ। अगर आपके घर में एग्रीकल्चर होता है, खेतीबाड़ी होता है, तो आप लोग इसका आंसर दे दोगे। बहुत इजी क्वेश्चन है। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना, नेशनल एग्रीकल्चरल इंश्योरेंस स्कीम, इसको हम लोग एन ए आई एस भी बोलते हैं इंग्लिश में, शॉर्ट में। तो बताओ आंसर, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किसके द्वारा प्रायोजित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा जी आई सी। एंड आप लोग ये भी नोट डाउन कर लो, ये कब लागू कब किया गया था, तो ये नाइनटीन नाइनटी नाइन में लागू किया गया था। आप लोग इसको नोट डाउन कर लो, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग इसको याद रखना, जी आई सी हो जाएगा सही आंसर। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन वही है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आंसर बता दिया इसका, तो आप लोग आंसर इसका बताना क्या होगा। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू की गई? आपका ऑप्शन नंबर ए है 1999 to 2000, 1989 to 1990, and option C में 1992 to 1993, and option D में 1951 टू 1952। तो आप लोग सही आंसर बताओ, अभी अभी मैंने बताया है, आप लोग को बताना होगा। अगर आप अच्छे से वीडियो देख रहे हो, वीडियो से कुछ सीख रहे हो, तो आप लोग जरूर बता दोगे। तो इसका आंसर अभी अभी मैंने आपको बताया था, 1999 में इसको लागू किया गया था। हम लोग चेक कर लेते हैं, तो देख सकते हैं आप लोग ऑप्शन नंबर ए है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डील कर लेते हैं हम लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका याद आता है, राजस्थानी साहित्य की एक प्रारंभिक रचना हंसावली काफ़ी फेमस है, आ, किसके द्वारा रचित है बताइए? काफ़ी फेमस बुक है। राजस्थानी साहित्य की एक प्रारंभिक, प्रारंभिक मतलब आप लोग समझ रहे होंगे, प्रारंभिक रचना हंसावली किसके द्वारा रचित है? तो आपका ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए असाइत द्वारा, option number B Ram Prajapat द्वारा, option number C Jhaju Ram द्वारा, option number D Ram Pratap द्वारा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असाइत द्वारा। तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लो एंड इस क्वेश्चन को याद कर लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसका आंसर पहले देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले। सो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा असाइत द्वारा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान की किस झील को रामसर आर्द्रभूमि की सूची में सम्मिलित किया गया है? बताइए, राजस्थान की कौन सी वो झील है? राजस्थान में बहुत सारे झील हैं, लेकिन वो कौन सी झील है जिसको रामसर आर्द्रभूमि की सूची में, ये रामसर आर्द्रभूमि की जो सूची बनी है उसमें उसको लिया गया है, उसमें उसका नाम है उस झील का, तो वो कौन सा झील है? तो आप लोग यहाँ पर देख लो, ऑप्शन दिया गया है संभार झील, पिछोला झील, आना सागर झील, डल झील। तो कौन सा झील है? तो इसका सही आंसर आप लोगों को मैं बता दूं, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संवार झील, जो आपका मैंने अभी बताया रामसर आर्द्रभूमि की सूची में ये जो संभार झील है वो सूचित है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर भी हम लोग चेक कर लेते हैं। इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, तो आपका सही आंसर हो जाएगा संभार झील। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं।
राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया? ऑप्शन नंबर ए अगस्त में 2010, ऑप्शन नंबर बी नवंबर 2012, ऑप्शन नंबर सी दिसंबर 2013 and last option number D जनवरी 2005। कब? एंड इसका आंसर हम लोग चेक कर लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तो आप लोग सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग पढ़ लेते हैं। चौधरी कुंभा राम नहर द्वारा लाभान्वित जिले कौन से है? Option number A Hanumangarh Jhunjhunu, option number B Alwar, option number C Jaipur and option number D Vangarh. तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग गेस करो, नहीं आता है फिर भी गेस करके देखो, इससे आपको ही फायदा होगा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हनुमानगढ़ झुंझुनू। तो याद कर लेना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, वर्ष 2011 में कौन से दो जिले उनकी कुल जनसंख्या में सबसे कम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत रखते हैं? दो जिले कौन से थे उनकी कुल जनसंख्या में? आप लोग यहाँ पर पढ़िए, देखिए सबसे कम, सबसे कम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत रखते हैं। तो यहाँ पढ़िए और समझिए, तो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बीकानेर और नागौर, ऑप्शन नंबर बी अलवर और भरतपुर, ऑप्शन नंबर सी जयपुर और उदयपुर, ऑप्शन नंबर डी वानगढ़ और नागौर। तो आप लोग गेस करिए इसका आंसर क्या हो सकता है। तो दोस्तों इसको आप नोट डाउन कर लो या फिर पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आप बाई चांस आपको डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आप लोग मेरे टेलीग्राम पे जा सकते हो, मैं टेलीग्राम का लिंक अभी दिखा देता हूँ, उस पर जाकर आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। आ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Bikaner and Nagaur. आप लोग इसको नोट डाउन कर लो, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़ के ही समझ गए होंगे, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लो, आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग डील कर लेते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा, जनकपुरा और सरवाड़ खाने किस खनिज के उत्पादन के लिए जानी जाती है? ये सब खनिज है, तो आप लोग बताओ कि कौन से खनिज के लिए जानी जाती है या वहाँ पर क्या सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, बताओ आप लोग आंसर गेस करके। तो दोस्तों इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तांबड़ा। आप लोग इसको नोट डाउन कर लो, इसको याद रखना, मोस्ट VVI Question है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तांबड़ा। इसका हम लोग आंसर चेक कर लेते हैं क्या दिया गया है, और तो इसका आंसर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, तो आप लोग इसको याद कर लेना। यही खनिज है जहां उसका ज़्यादा उत्पादन होता है, कहाँ? जनकपुरा एंड सरवाड़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, संविधान में मौलिक कर्तव्य को कब सम्मिलित किया गया? ऑप्शन दिया गया है 1976, 1978, 1956, 2002।
मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा 1976 में। 1976 में ही संविधान को में मौलिक कर्तव्य को सम्मिलित किया गया था। ओके, तो ये याद रखना 1976 ऑप्शन नंबर ए। चेक कर लेते हैं हम लोग आंसर क्या है इसका सही आंसर। आ, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1976। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। आ, केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यालय होता है कितने वर्ष का होता है? कितने वर्ष का होता है आप लोग को बताओ। तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है 5 वर्ष या 65 वर्ष की आयु तक, 6 वर्ष से 60 वर्ष की आयु तक, 4 वर्ष से अंठावन वर्ष की आयु तक, 5 वर्ष से 68 वर्ष की आयु तक। क्वेश्चन कर रहा है केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यालय होता है कितने वर्षों तक, वर्ष पूछ रहा है ना। तो, तो दोस्तों आपको मैं बता दूं ये जो होता है ना 5 वर्ष से 65 वर्ष के आयु तक होता है। आप लोग ये याद रखना, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। एंड ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, तो इसको याद कर लेना, ठीक है। इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं क्या है। और ऑप्शन नंबर ए तो आप लोग समझ जाओ इसका आंसर 5 वर्ष से लेकर 65 वर्ष की आयु तक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है विधान परिषद और विधानसभा इनमें से किस विधायी सदन को समाप्त किया जा सकता है? तो आप लोग बताओ विधान परिषद या विधानसभा इनमें से किस विधायी सदन को समाप्त किया जा सकता है आने वाले टाइम में? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन दिया गया है विधान परिषद, बी लोकसभा, सी राज्यसभा और डी विधानसभा। तो आप लोग गेस करो, गेस करके जरूर बताना इसको, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आ, तो दोस्तों आप लोग को मैं बता दूं आने वाले टाइम में इसको समाप्त किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर ए विधान परिषद को। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा।
तो इसका सही आंसर चेक कर लेते हैं, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए विधान परिषद। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा एंड ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिले। तो आप लोग ने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, आप लोग को कर देना चाहिए एंड, uh, बेल आइकन को भी प्रेस करना नहीं भूलना, ठीक है। और ज़्यादा नहीं बोलूँगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए 15 क्वेश्चन के साथ। तब तक पढ़ते रहिए एंड आगे बढ़ते रहिए।